अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं हूं मोहम्मद Moeen Zaman एडवोकेट और आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि how to proceed criminal appeal of lunatic. इस वीलॉग में जो हम मटेरियल डिस्कस करने जा रहे हैं वो ये होगा कि नंबर वन, क्या मेडिकल बोर्ड की एग्जामिनेशन के बाद अनसाउंड माइंड मुलज़म का ट्रायल और इन्वेस्टिगेशन रोक दी जाएगी? नंबर टू, क्या यही रूल क्रिमिनल अपील में भी लागू होगा? Number three, relevant law section 374 Cr.P.C को डिस्कस करेंगे। और number four, Indian high court की साइटेशन की रोशनी में हम इसको स्टडी भी करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसके पैरामीटर्स पर बात कर लेते हैं। पर्सन ऑफ अनसाउंड माइंड का ट्रायल और इन्वेस्टिगेशन रोक दी जाती है जब एग्जामिनेशन के बाद मेडिकल बोर्ड ये डिक्लेयर कर दे कि मुलज़म अनसाउंड माइंड है, लेकिन लॉ इस बारे में साइलेंट था कि अपील के वक्त मुलज़म अनसाउंड माइंड डिक्लेयर हो जाए, जो ट्रायल के दौरान ठीक था और अपील के वक्त अनसाउंड माइंड हो गया। इस टॉपिक के रिलेटेड पाकिस्तान की किसी भी कोर्ट की जजमेंट नहीं है। मज़ीद ये कि इंडियन हाई कोर्ट्स और सुप्रीम कोर्ट की साइटेशंस मौजूद हैं। इनमें दो चीज़ें डिस्कस की गई हैं। नंबर वन, जब मर्डर ट्रायल मुकम्मल हो जाता है और डेथ पेनल्टी हो जाती है तो फिर सेशन कोर्ट हाई कोर्ट में एक रेफरेंस भेजती है जिसको मर्डर रेफरेंस कहा जाता है, जो फॉर कंफर्मेशन ऑफ डेथ के लिए होता है और इसको एम आर बी कहा जाता है। इंडिया में एक कोर्ट ने यह कहा कि जो मर्डर रेफरेंस आता है हाई कोर्ट में वो कंफर्मेशन के लिए आता है, जब कोई चीज़ कंफर्म होने के लिए इसका प्रोसेस बाकी हो, लिहाजा ट्रायल टर्मिनेट तो हुआ ही नहीं है बल्कि चल रहा है। इस पर हाई कोर्ट ने after hearing of the parties इस पर रेफरेंस पर अपनी ओपिनियन देनी है। फिर दूसरा क्वेश्चन इसमें ये आया कि अगर मर्डर रेफरेंस नहीं आता बल्कि वैसे कोई क्रिमिनल अपील आती है और मुलज़म कन्विक्ट हो जाता है, इस दौरान मुलज़म अनसाउंड माइंड हो गया और फिर इसमें क्या किया जाएगा। इस पर इंडियन सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि जो अपील होती है वो mix question of fact and law होती है और रिवीजन क्वेश्चन ऑफ लॉ होती है। जब फैक्ट और लॉ दोनों चीज़ें आ गई तो फिर कोई भी फैक्ट जो मुलज़म जानता है इसने अपने वकील के साथ शेयर करना होता है। इस वक्त भी अपील की हेयरिंग रोक दी जाएगी। अब हम डिस्कस कर लेते हैं section 374 Cr.P.C। Sentence of death to be submitted by court of session. When the court of session uh, passed sentence of death, the proceeding shall be submitted to the High Court and the sentence shall not be executed unless it it confirmed by the High Court. अब हम अपने इस टॉपिक को बम्बई हाई कोर्ट की साइटेशन की रोशनी में देखते हैं। ये साइटेशन है 1970 72 B O M L R three nine six. इसमें यह होल्ड किया गया था कि सेशन कोर्ट के सामने मुलज़म की अनसाउंडनेस ऑफ माइंड की प्ली की गई थी, लेकिन इस प्ली को रद्द कर दिया गया था। लेकिन इससे वाकई ही कोई फ़र्क नहीं होना चाहिए। ये भी हो सकता है कि अनसाउंडनेस ऑफ माइंड की प्ली के मनफी होने के बाद भी मुकदमे की समाअत के दौरान इंडिकेशंस ऑफ इंसेनिटी मिलें और फिर सेशन जज के लिए ये कहना ओपन होगा कि चूँकि ये प्ली एक ही वक्त में थी, स्टेज नेगेटिव होगी। वो अब इस बात पर गौर कर, करने का पाबंद नहीं रहा कि आया मुलज़म अनसाउंड माइंड हो गया और इसके लिए वो अपना दफ़ा करने से कासिर है। इसी असूल का इतलाक़ होना चाहिए जैसा कि हमने ऊपर इंडिकेट किया है, चाहे मुकदमा हाई कोर्ट में अपील में हो या कंफर्मेशन प्रोसीडिंग के ज़रिए। असूल यह है कि मुलज़म को इस वक्त तक सज़ा नहीं दी जा सकती जब तक इसे अपने दफ़ा का प्रॉपर मौका ना दिया जाए। वीडियो को एंड तक देखने का बेहद शुक्रिया। अपना ख्याल रखिए।